आज हम लोग पढ़ेंगे parsaw Parivartan क्या है, है ना। parsaw Parivartan लिखल है, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे होता क्या है। तो देखिए, ये कोई नई घटना नहीं है, ये हमारे साथ पर डे की घटना होती है। जैसे कि जब हम लोग समतल दर्पण के सामने खड़ा होते हैं तो समतल दर्पण के सामने खड़ा होने पर होता क्या है कि दायां हाथ उठाते हैं बाल झाड़ने के लिए तो लगता है कि बायां वाला हाथ से बाल झाड़ रहे हैं, और बायां वाला हाथ अगर उठाते हैं तो लगता है कि दाहिना हाथ से हम बाल को झाड़ रहे हैं। तो इसी घटना को हम लोग बोलते हैं parsaw Parivartan. क्या बोलते हैं? तो इसको डिफाइन कैसे करेंगे हम, देखिए ध्यान से सुनिएगा। जब हम किसी समतल दर्पण के सामने खड़ा होते हैं तो खड़ा होने पर एक विशेष प्रकार के परिवर्तन होता है, जिसमें हम लोग को यह एहसास होता है कि दायां हाथ उठाने पर बायां और बायां हाथ उठाने पर दाहिना एहसास होता है या महसूस होता है। इसी परिवर्तन को parsaw Parivartan कहते हैं। जैसे कि जब आप आर इस प्रकार से लिखे रहिएगा तो इसी को जब आप समतल दर्पण के सामने ले जाकर खड़ा कीजिएगा, देखिएगा इसमें, तो उसमें बिल्कुल उल्टा दिखाई देगा। देखिए इस प्रकार से ऐसा दिखाई देता है, है ना। तो इस घटना को ही क्या बोलते हैं, parsaw Parivartan कहते हैं। देखिए इधर वाला पार्ट जो था वो उस ओर चला गया और ये इसके जस्ट आगे वाला साइड था वो पीछे की ओर चला आया, आया कि नहीं आया? तो यहाँ पर इसी परिवर्तन को क्या बोला जा रहा है, parsaw Parivartan कहते हैं। तो ये बोला जा सकता है जब हम किसी समतल दर्पण के सामने खड़ा होते हैं तो खड़ा होने पर एक विशेष प्रकार का परिवर्तन होता है, जिसमें दायां हाथ उठाने पर बायां और बायां हाथ उठाने पर दाहिना एहसास होता है, या दायां भाग बायां भाग में परिवर्तन हो जाता है और बायां भाग दाहिने भाग में परिवर्तन होता है। इसी घटना को हम लोग क्या बोलते हैं, parsaw Parivartan कहते हैं। तो आप लोग का अच्छे समझ में आ गया है, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं होगा? हम लोग यहाँ पर parsaw Parivartan अच्छे समझ में आ गया हम लोग को। अब पढ़ेंगे goliy darpan. क्या पढ़ेंगे? goliy darpan. goliy darpan, goliy darpan क्या है? goliy darpan क्या है? goliy darpan उस दर्पण को कहते हैं जिसका परावर्तक सतह किसी खोखले गोले का एक भाग होता है, किसी खोखले गोले का एक भाग होता है। goliy darpan उस दर्पण को कहते हैं जिसका खोख, जिसका परावर्तक सतह खोखले गोले का क्या होता है, गोले का एक भाग होता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? goliy darpan. जैसे कि यहाँ पर देखिए आप, ये क्या है, एक गोला के जैसा है कि नहीं है? तो इसको जब हम ऐसे काट देंगे तो यहाँ पर इस प्रकार का एक बनेगा, और यहाँ भी काटेंगे तो यहाँ पर इस प्रकार का बनेगा ना। तो अब इसको क्या करेंगे, किसी एक भाग को रंजित कर देते हैं। सबसे पहले हम लोग दर्पण के बारे में हम पहले भी बता चुके हैं, दर्पण किसे कहते हैं। कांच का वह टुकड़ा जिसका एक भाग कलाई किया हुआ हो, रजतित किया हुआ हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं? दर्पण कहते हैं। क्या बोलते हैं? कांच का वह टुकड़ा जिसका एक भाग कलाई किया हुआ हो, कलाई that means paint किया हुआ हो, उसे हम लोग दर्पण कहते हैं। तो जैसे आईना जिस तरह से हम बोल रहे थे, तो आईना में क्या करते हैं, एक भाग को पेंट कर देते थे। तो एक भाग जब पेंट कर देते हैं तो इसको बोलते हैं रजतित सतह। क्या बोलते हैं? ये होता है रजतित सतह, और ये होता है परावर्तक सतह। जहां से प्रकाश टकरा करके लौटती है वो होता है परावर्तक सतह, और जिस सतह को हम पेंट कर देते हैं उस सतह को बोलते हैं रंजित सतह बोलते हैं, या कलाई किया हुआ पृष्ठ भी बोल सकते हैं इसको, है ना। तो उसी तरह से ही किसी खोखले गोले का एक भाग होता है ये, और इसी को हम लोग goliy darpan कहते हैं। क्या बोलते हैं? तो goliy darpan का डिफिनेशन कैसे होगा कि goliy darpan उस दर्पण को कहेंगे जिसका परावर्तक सतह किसी खोखले गोले का एक भाग होता है। जिसका परावर्तक सतह क्या होता है? किसी खोखले गोले का एक भाग होता है, उसे हम लोग कहते हैं goliy darpan. तो जब हम इसको भी इस तरह से रजतित कर देंगे और इसमें कर देते हैं इस तरह से रजतित, तो यहाँ पर ये अब दर्पण बन गया कि नहीं बन गया? ये दोनों दर्पण बना ना। तो यहाँ पर देखिए ये वाला सतह को क्या बोलेंगे? रजतित <clears throat> सतह कहेंगे, और ये वाला सतह को बोलेंगे परावर्तक सतह कहेंगे, है ना।
ये वाला सतह क्या कहलाएगा? रजती सतह। ये कहलाता है परावर्तक सतह। थोड़ा ऊपर लिखते हैं। देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, जब इसको हम ऐसे तोड़ेंगे तो इस तरह से बटेगा कि नहीं बटेगा? तो इसका ये वाला भाग को हम क्या कर दिए हैं, कलाई कर दिए, पेंट कर दिए, और इधर वाला को इस सतह को हम पेंट कर दिए। तो जब इसको हम बांटेंगे तो इस तरह से बट जाएगा। कलाई किया वाला ये वाला सतह है और एक ये वाला हो गया। तो ये goliy darpan है। क्या है? किसी खोखले गोले का एक भाग होता है जिसे हम लोग goliy darpan कहते हैं। और goliy darpan दो प्रकार के होता है। goliy darpan कितने प्रकार के? दो प्रकार के। एक होता है अवतल दर्पण और एक होता है उत्तल दर्पण। अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण। तो यहाँ पर देख रहे हैं हम कि दो भागों में ये बट गया है। goliy darpan कितने भागों में बटा हुआ है बाबू? दो भागों में। देखिए एक वो सतह ये है, एक सतह ये है। तो देखिए जिस, जिसको हम लोग पेंट कर दिए हैं उस सतह को अभी हम बोले थे रजतित सतह बोलेंगे। क्या बोलेंगे? और यहाँ से देखिए ई वाला जो ऊपरे वाला भाग जो चिकना होता है, जिसको हम लोग पेंट नहीं करते हैं, वह सतह परावर्तक सतह होता है। क्या होता है? उसी तरह से यहाँ पर इधर जो कलाई किया हुआ है इसको बोलते हैं रजतित सतह। और ये वाला सतह क्या है? सतह कहते हैं। तो यहाँ पर goliy darpan दो भागों में बांट दिया गया है, जिसको एक भाग ये है, एक भाग ये है। तो goliy darpan कितने प्रकार के होते हैं? अब इसमें ये पहचानना है कि अवतल दर्पण कौन होगा, उत्तल दर्पण कौन होगा। तो पहले उसका डिफाइन सुन लीजिए कि अवतल दर्पण कहते हैं किसको है। अवतल दर्पण वैसा दर्पण जिसका परावर्तक सतह धंसा हुआ हो, वैसा दर्पण जिसका परावर्तक सतह धंसा हुआ हो उसे हम लोग अवतल दर्पण कहते हैं। तो इस दोनों में देखिए कि परावर्तक सतह इसका धंसा हुआ है कि इसका धंसा हुआ है। तो ये वाला भाग का परावर्तक सतह इस तरह से धंसा हुआ है, धंसा हुआ है ये वाला, तो ये हो गया अवतल दर्पण। क्या हो गया? अवतल। तो अवतल दर्पण का डिफिनेशन समझ में आ गया कि वैसा दर्पण जिसका परावर्तक सतह धंसा हुआ हो उसे हम लोग अवतल दर्पण कहते हैं। या एक और डिफाइन कर सकते हैं कि वैसा दर्पण जिसका बाहरी भाग रजतित किया हुआ हो, बाहरी सतह को पेंट किया हुआ रहता है, वही होता है अवतल दर्पण। समझ में आ गया? अब उसके बाद है उत्तल दर्पण। क्या है? उत्तल दर्पण। वैसा दर्पण जिसका परावर्तक सतह उठा हुआ हो, परावर्तक सतह क्या हो? उठा हुआ हो, उसे हम लोग बोलते हैं उत्तल दर्पण। क्या बोलते हैं? वैसा दर्पण जिसका परावर्तक सतह उठा हुआ हो तो उसे क्या बोलेंगे? तो यहाँ पर ये वाला जो पृष्ठ देख रहे हैं आप, परावर्तक सतह यही ना है जी, ये वाला भाग, तो ये उठा हुआ लग रहा है कि नहीं लग रहा है? तो जिसका परावर्तक सतह उठा हुआ रहेगा उसको बोलेंगे हम लोग उत्तल दर्पण। क्या बोलेंगे? उत्तल दर्पण बोलते हैं। जैसा कि यहाँ आप देख सकते हैं, ये मेरे पास दो दर्पण है, मेरे पास दो, इसमें देख रहे हैं आप कि अंदर से ये सतह धंसा हुआ है। अंदर सतह कैसा ये धंसा हुआ है। तो जब ये अंदर से धंसा हुआ है, that means कौन सा हो गया? ये अवतल दर्पण हो गया। क्या हो गया? ये क्या हो गया? जिसका परावर्तक सतह धंसा हुआ रहता है उसे हम लोग अवतल दर्पण कहते हैं। क्या कहते हैं? और ये वाला मैं देख रहा हूँ कि ये उठा हुआ है, ये सतह क्या है? तो जिसका परावर्तक सतह उठा हुआ रहता है उसे हम लोग बोलते हैं उत्तल दर्पण। पहले ये बताइए कि आप लोगों को परावर्तक सतह समझ में आता है? परावर्तक सतह कहने का मतलब ये हुआ कि जिस सतह से प्रकाश टकरा करके लौटती है वही सतह को हम लोग परावर्तक सतह कहते हैं। जैसे मैं यहाँ पर इसमें इधर वाला भाग से क्या प्रकाश टकरा के लौटेगी? नहीं ना लौटेगी जी। तो ये परावर्तक सतह नहीं, ये पेंट किया हुआ सतह है। ये क्या है? तो जब ये पेंट किया हुआ सतह तो इसी को बोलते हैं रजतित सतह। क्या बोलते हैं? और इसके आगे वाला जो एरिया देख रहे हैं आप, ये जो क्षेत्र देख रहे हैं, ये क्षेत्र पर कोई पेंट है नहीं ना है, तो इसी को बोलते हैं हम लोग क्या बोलेंगे? परावर्तक सतह कहते हैं। क्या कहते हैं? परावर्तक सतह कहते हैं। इसी से क्या होता है? प्रकाश टकरा करके वापस लौटती है। जैसे में इसमें भी देख लीजिए आप, है ना, इसमें भी आप देख रहे हैं ना, ये वाला भाग है परावर्तक सतह और ये वाला भाग क्या है? रजतित सतह। तो जिस सत, जिस दर्पण का परावर्तक सतह उठा हुआ रहेगा उसको बोलेंगे हम लोग उत्तल दर्पण, और जिस दर्पण का परावर्तक सतह धंसा हुआ रहेगा उसको बोलेंगे अवतल दर्पण। क्लियर है? या हम बोल सकते हैं कि इसका अंदर वाला भाग रजतित रहता है और इसका बाहर वाला भाग रजतित रहता है। तो दोनों दर्पण समझ में आ गया? दर्पण समझने में किन्हीं कोई दिक्कत है?
goliy darpan से संबंधित विभिन्न पद। अब इसमें कौन-कौन से पद आते हैं उसके बारे में हम जानेंगे। तो देखिए ये आपका goliy darpan है। तो जैसा ये वृत्त की जैसा दिखाई दे रहा है ना, तो इसमें आप एक सेंटर पढ़े होंगे। सेंटर पढ़ेंगे नहीं पढ़े हैं? इस सेंटर को यानी केंद्र बोलते हैं। तो इस केंद्र को अगर दर्पण में हम पढ़ते हैं तो इसी केंद्र को वक्रता केंद्र बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वक्रता केंद्र बोलते हैं। तो देखिए सबसे पहले होता है कि ये मान लीजिए कौन दर्पण हो गया? अवतल दर्पण है। क्यों? क्योंकि इसका परावर्तक सतह धंसा हुआ है और बाहरी भाग पेंट किया हुआ है ना जी। तो ये क्या हो गया? अवतल दर्पण है। तो अवतल दर्पण में सबसे पहले पढ़ेंगे हम लोग ध्रुव। क्या पढ़ेंगे? ध्रुव क्या होता है? तो दर्पण के मध्य बिंदु को ध्रुव कहते हैं। दर्पण के मध्य बिंदु को क्या बोलते हैं? ध्रुव बोलते हैं। तो देखिए इसका मान लीजिए कि एम एन एक दर्पण होगा, तो इसके ये जो लंबाई है, इस लंबाई में कहीं ना कहीं तो एगो मिड पॉइंट होगा, मध्य बिंदु होगा। इस बिंदु को हम लोग ध्रुव बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ध्रुव। और ध्रुव को इंग्लिश में पोल कहा जाता है, इसलिए इसको पी से सूचित किया जाता है। क्या सूचित करते हैं? यानी ये पी हो गया। तो ध्रुव समझ में आ गया सब लोग को ना? दर्पण के मध्य बिंदु को ध्रुव कहा जाता है। ये पढ़ रहे हैं अवतल दर्पण के लिए। किसके लिए पढ़ रहे हैं? उसके बाद दूसरा पढ़ा जाता है वक्रता केंद्र। वक्रता केंद्र है ना। वक्रता केंद्र से आप क्या समझते हैं? तो देखिए खोखले गोले का जो केंद्र होता है, खोखले गोले का जो केंद्र होता है वही उस दर्पण का वक्रता केंद्र कहलाता है। खोखले गोले का जो केंद्र होता है वही इस दर्पण यानी अवतल दर्पण का क्या कहलाएगा? वक्रता केंद्र बोलते हैं। जैसे कि यह सी जो हुआ, ये सी क्या हुआ? वक्रता केंद्र हो गया। ये सी क्या हो गया? वक्रता केंद्र हुआ। ठीक है, जिसको हम लोग खोखले गोले का सेंटर बोलते थे ना, केंद्र बोलते थे ना, वही इस दर्पण के लिए क्या कहलाएगा? वक्रता केंद्र कहलाएगा। क्लियर है? वक्रता केंद्र हम लोग बोल रहे थे खोखले गोले का जिसका भाग, खोखले गोले जिस गोले का भाग होता है उसकी केंद्र को उस दर्पण की वक्रता केंद्र कहते हैं। क्या बोलते हैं? वक्रता केंद्र कहते हैं। तो वक्रता केंद्र समझ में आ गया। यानी हम लोग शॉर्टकट में ये समझेंगे, जो वृत्त के हम लोग सेंटर बोल रहे थे ना, केंद्र बोल रहे थे, उसी को यहाँ पर इसको वक्रता केंद्र कह देना है। समझ में आ गया? उसके बाद होता है तीसरा में वक्रता त्रिज्या।
वक्रता त्रिज्या। तो आप वृत्त में पढ़े हैं, केंद्र से परिधि तक की दूरी को त्रिज्या कहते हैं, इन पढ़े हैं। तो ये आपका अगर देखा जाए तो ये वाला क्या है, परिधि ना है जी, और ये आपका केंद्र है। तो केंद्र से जो पोल तक, यहाँ पढ़ना है कि वक्रता केंद्र से ध्रुव तक के जो बीच की दूरी होता है उस दूरी को हम लोग वक्रता त्रिज्या कहते हैं। केंद्र से ध्रुव तक के बीच की दूरी को क्या बोलेंगे? वक्रता त्रिज्या कहते हैं। इसको आर द्वारा सूचित किया जाता है। किसके द्वारा? यानी देखिए, इसको ध्रुव को पोल बोलते इसलिए पी द्वारा, वक्रता केंद्र को सेंटर बोलते इसलिए सी द्वारा, और यहाँ पर वक्रता त्रिज्या को रेडियस बोलते हैं ना, तो रेडियस को किसके द्वारा सूचित करते हैं? आर द्वारा सूचित करते हैं हम लोग। क्लियर है हम लोग? कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद तो वक्रता त्रिज्या समझ में आ गया। वक्रता केंद्र से ध्रुव तक की बीच की दूरी को हम लोग क्या बोलेंगे? वक्रता त्रिज्या कहते हैं। उसके बाद होता है चौथा पॉइंट है प्रधान अक्ष। प्रधान अक्ष को क्या बोलते हैं? मुख्य अक्ष। क्या बोलते हैं? मुख्य अक्ष भी बोलता, बोला जाता है। तो प्रधान अक्ष किसे कहेंगे? केंद्र से परिधि तक के मिलाने वाली जो रेखा होती है, केंद्र और ध्रुव को, परिधि, सॉरी, के, केंद्र और ध्रुव को मिलाने वाली जो रेखा होती है उस रेखा को हम लोग प्रधान अक्ष या मुख्य अक्ष कहते हैं। क्या बोलते हैं? प्रधान अक्ष या मुख्य अक्ष कहते हैं। किसको? ध्रुव और केंद्र को मिलाने वाली रेखा को, ध्रुव और केंद्र को मिलाने वाली रेखा को प्रधान अक्ष या मुख्य अक्ष कहते हैं। प्रधान अक्ष या मुख्य अक्ष कहते हैं हम लोग। तो प्रधान अक्ष भी समझ में आ गया। उसके बाद गाड़ी पार हो रही जी। अब उसके बाद फोकस पढ़ना है। क्या पढ़ना है? फोकस क्या है? फोकस को एफ से सूचित करते हैं। क्या चीज से? एफ से, ठीक है ना। तो फोकस होता क्या है, ध्यान से सुनिएगा। प्रधान अक्ष के समांतर आने वाली किरणें, प्रधान अक्ष के समांतर आने वाली किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद, तो यहाँ पर जब, जब दर्पण से टकराएगा तो टकराने के बाद तो परावर्तन होना तय है। तो परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष के जिस बिंदु से होकर गुजरती है, हम क्या बोले, ध्यान से फिर से सुन लीजिए कि प्रधान अक्ष के समांतर आने वाली किरणें, प्रधान अक्ष के समांतर आने वाली किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद, यानी दर्पण से टकराएगी तो परावर्तन होगा ना, तो परावर्तन के बाद प्रधान अक्ष या मुख्य अक्ष जिस बिंदु से होकर गुजरती है उस बिंदु को हम लोग फोकस कहते हैं। उस बिंदु क्या कहेंगे? समझ में आ गया ना? यानी बोलेंगे चाहे आप नीचे से भी आप समांतर किरणें गुजार सकते हैं, तो नीचे से भी अगर हम समांतर किरण गुजारते हैं तो दर्पण से जब परावर्तन होगा तो देखिए इसी बिंदु से होकर गुजरता है। तो यहाँ देखा जा रहा है कि प्रधान अक्ष से समांतर कोई भी किरण आ रही है तो कैसे, किस एक, एक ही बिंदु से गुजर रही है, तो इसी बिंदु को नाम दिया गया फोकस। क्या नाम दिया गया? क्लियर है ना? हाँ बोलिए।
जितना मतलब जितना डिग्री पे आएगा उतना डिग्री पे
हाँ ये वाला यहाँ पर देखिए हम बताएंगे, ये आपका 90 डिग्री काम करता है, लंबवत काम करता है, तो जितना डिग्री इसके साथ कोण बनाकर उतना डिग्री कोण बनाकर वापस लौट जाता है। ये प्रकाश का परावर्तन का दूसरा नियम में हम लोग पढ़ चुके हैं, है ना। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं, यहाँ पर फोकस कीजिए, अभी इसके बारे में हम आगे बताएंगे। यहाँ पर फोकस कीजिए कि ये हमेशा कोई भी समांतर किरण इसमें गुजारा जा रहा है तो परावर्तन के बाद एक ही बिंदु पर मिल रहा है और उस बिंदु का नाम होता है क्या? फोकस। क्या नाम देते हैं? तो इसको कैपिटल एफ द्वारा सूचित करते हैं। अगला है सिक्स पॉइंट, छठा पॉइंट जो होगा वो फोकस दूरी होता है। क्या होता है? <clears throat> Focus दूरी को कैपिटल नहीं स्मॉल एफ द्वारा सूचित करेंगे, क्योंकि जब एक को हम कैपिटल एफ द्वारा सूचित करेंगे दूसरों को भी कैपिटल एफ द्वारा सूचित करेंगे तो दोनों में फर्क चले पता चलेगा। इसीलिए एक को कैपिटल एफ तो दूसरा को स्मॉल एफ द्वारा सूचित करते हैं। तो ध्यान से सुनिए, फोकस दूरी, फोकस और ध्रुव के बीच की जो दूरी होता है, फोकस और ध्रुव के जो बीच की दूरी होता है उस दूरी को हम लोग फोकस दूरी कहते हैं। उस दूरी को क्या बोलेंगे? फोकस दूरी। यानी बोलेंगे फोकस से ध्रुव के जो बीच की दूरी हो रहा है वही दूरी क्या कहलाता है? फोकस दूरी। और एक और फोकस का एक और डिफिनेशन हम दे सकते हैं, वक्रता त्रिज्या के मध्य बिंदु को फोकस कहते हैं। वक्रता त्रिज्या के मध्य बिंदु क्या बोलते हैं? यानी ये जो फोकस होता है ये वक्रता त्रिज्या को बीचों बीच स्थित होता है। तो यहाँ पर देखते हैं कि जब ये बीचों बीच होगा तो इसको दो भागों में बांट देगा कि बराबर भागों में बांटेगा ना जी, एक भाग इधर होगा एक भाग इधर होगा, तो दोनों बराबर भाग होता है क्योंकि ये मध्य बिंदु होता है। क्या होता है? तो यानी बोल सकते हैं कि वक्रता त्रिज्या जो होता है वो फोकस दूरी का दुगना होता है।
ये बराबर हुआ ना, जैसे में ये लाइन है, इसको क्लीन करते हैं तब समझ में आएगा। इस तरह से है, ये था सेंटर, ये था पोल, है ना, और ये था एफ, ये ना हुआ था। हम क्या बोले अभी कि वक्रता त्रिज्या जो होता है वो फोकस दूरी का दुगना होता है। तो अभी अभी हम बताए थे कि वक्रता त्रिज्या की मध्य में स्थित होता है, मिड पॉइंट होता है फोकस दूरी होता है ना। तो जब ये मध्य में स्थित होगा तो यानी ये दोनों को बराबर भागों में बांटेगा कि नहीं बांटेगा? ये दोनों को बराबर भागों में बांटेगा ना। अब इस दूरी को हम लोग फोकस दूरी बोलते हैं एफ, स्मॉल एफ बोलते हैं ना। और ये जब ये दोनों बराबर है तो जब इसको एफ लिख रहे हैं तो इसको भी एफ लिखेंगे कि नहीं लिखेंगे? दोनों बराबर है तो। और यहाँ से यहाँ तक दूरी क्या बोलते हैं? आर बोलते हैं, रेडियस ना बोलते हैं। तो आर जो हुआ वो दो गो एफ के बराबर है कि नहीं है? अरे एक आर जो है ये दो गो एफ के बराबर है ना कि नहीं है? तो हम बोल सकते हैं ना कि वक्रता त्रिज्या फोकस दूरी का दुगना है। वक्रता त्रिज्या क्या है? और इस बात को हम लोग आगे चलकर सिद्ध करेंगे कि आर बराबर टू एफ कैसे होता है, आर बराबर टू एफ। और ये भी भी आई क्वेश्चन होता है जो लगभग हर एक साल पूछा जाता है एग्जाम में। तो एग्जाम के दृष्टि से ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा जो कि हम आगे सॉल्व करेंगे इसको। क्लियर यहाँ तक ना? किन्हीं कोई परेशानी तो नहीं होगा? फोकस दूरी तक क्लियर हो गया। जिस तरह से आप अवतल दर्पण में पढ़े हैं उस तरह से उत्तल दर्पण में भी आप पढ़िएगा। तो उत्तल दर्पण में भी बता देते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। देखिए ये क्या था? अवतल दर्पण था। अब हम लोग पढ़ेंगे उत्तल दर्पण। इसके लिए मान लीजिए ये भी इसका नाम क्या है? एम एन है। एम एन एक उत्तल दर्पण है। एम एन क्या है? एक उत्तल दर्पण है। उत्तल दर्पण कौन है? एम एन। तो बोले हम कि उत्तल दर्पण के लिए ध्रुव किसे कहेंगे? उत्तल दर्पण के लिए ध्रुव किसे कहेंगे? तो वही बात होगा कि दर्पण के मध्य बिंदु को ध्रुव कहते हैं। दर्पण के मध्य बिंदु को क्या कहते हैं बाबू? ध्रुव कहते हैं। तो इसका मध्य बिंदु मान लीजिए यहाँ पे है, तो ये इसका क्या होगा? ध्रुव होगा। क्या होगा?
ध्रुव होगा। अब उसके बाद आता है वक्रता त्रिज्या। तो उसमें हम परावर्तक सतह की ओर त्रिज्या देख रहे थे, लेकिन इसमें हम इस ओर पेंट कर देंगे तो वक्रता केंद्र पहले ना, सॉरी वक्रता केंद्र, तो वक्रता केंद्र किधर है? रचित किया हुआ सतह की ओर है ना। तो देखिए इसका परावर्त ये जो हुआ ये आपका सेंटर हो गया, ये क्या हो गया? तो जिस तरह से उसमें बोल रहे थे उस तरह से इसमें भी कि किसी खोखले गोले के केंद्र को उस दर्पण की वक्रता केंद्र कहते हैं। किसी खोखले गोले के केंद्र को उस दर्पण की क्या बोलेंगे? वक्रता केंद्र कहते हैं। तो यहाँ पर सी जो हुआ से उत्तल दर्पण का क्या हो गया? वक्रता केंद्र हो गया। तो वक्रता केंद्र समझ में आ गया, इसको सी द्वारा सूचित करते हैं। उसके बाद है वक्रता त्रिज्या। ध्रुव से सेंटर तक यानी वक्रता केंद्र तक के बीच की दूरी को वक्रता त्रिज्या कहते हैं। ध्रुव से वक्रता केंद्र तक के बीच की जो दूरी होता है उसी दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? वक्रता त्रिज्या कहते हैं। उसके बाद है प्रधान अक्ष। ध्रुव से केंद्र को मिलाने वाली जो रेखा है, ध्रुव से केंद्र के केंद्र को मिलाने वाली जो रेखा है उस रेखा को हम लोग प्रधान अक्ष बोलते हैं या मुख्य अक्ष बोलते हैं। इंग्लिश में इसको प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं। क्या बोलते हैं? जिसे प्रधान को क्या बोलते हैं? प्रिंसिपल बोलते हैं ना, प्रधानाध्यापक प्रिंसिपल हैं। और अक्ष, अक्ष को क्या बोलते हैं? एक्सिस। तो इसीलिए इसको बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस, है ना। उसके बाद फोकस, क्या है? फोकस। तो फोकस किसे कहेंगे? प्रधान अक्ष के आने वाली किरणें। अब बताइए कि यहां से इस ओर से किरण आएगी तो टकरा के जाएगी, क्योंकि ये रस्तित किया हुआ सतह है। तो जब भी आएगी, इसको और इधर खींच लीजिए लंबा, तो इसके समांतर प्रकाश की किरणें आई ना, तो दर्पण से परावर्तन के बाद इस तरह से चले जाते हैं, ठीक है। दर्पण से परावर्तन के बाद किसे जाते हैं? तो ये जो होता है ये कभी भी इसको काटेगा, लेकिन ऐसा लगता है कि ये वाला जो लाइट है वो इस तरह से आ रहा है, ऐसा लग रहा है कि नहीं लग रहा है? तो इसी बिंदु को हम लोग बोलते हैं फोकस। क्या बोलते हैं? क्या बोलेंगे कि प्रधान अक्ष के समांतर आने वाली किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष के जिस बिंदु से होते आते हुए प्रतीत होती है, परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष के जिस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है उस बिंदु को हम लोग क्या बोलेंगे? फोकस। हम कल भी बताए थे पिछले क्लास में कि जो डॉट डॉट के द्वारा आपको कभी भी दिखाया जाए तो उसको प्रतीत होना कहते हैं। तो यहाँ पर ये जो लाइट देख रहे हैं हम, सॉरी ऊपर की ओर होगा, ये जो लाइट हम लोग देख रहे हैं, ये जो किरण जो देख रहे हैं हम, ये किरण लग रहा है कि इधर से जा रहा है। आप स्केल लगा के सीधे खींचिएगा, है ना, ये लग रहा है कि ये लाइट यहाँ से जा रहा है। तो जिस बिंदु से ये जाता हुआ प्रतीत हो रहा है उसी बिंदु को हम लोग क्या बोलते हैं, फोकस कहते हैं। क्या बोलते हैं? तो फोकस भी क्लियर हो गया। उसके बाद पढ़ना है फोकस दूरी। तो हम लोग उसी तरह से पढ़ेंगे इसमें भी कि ध्रुव से फोकस के बीच की दूरी को फोकस दूरी कहते हैं। और ये जो फोकस होता है वक्रता केंद्र के मध्य में ये भी होता है, बीचों बीच होता है। ये भी ध्रुव, सॉरी फोकस ध्रुव और वक्रता केंद्र के बीचों बीच स्थित होता है। तो जब हम इसको स्मॉल एफ कहेंगे, इसको भी स्मॉल एफ कहेंगे ना बाबू, क्योंकि जब ये मध्य में है तो ये दोनों को बराबर हिस्सों में बांट देगा, दो बराबर भागों में बांटेगा। और जब दो बराबर भागों में बांटेगा तो ये दोनों क्या होगा, जब एक को स्मॉल एफ तो दूसरा को भी स्मॉल एफ कहा जा सकता है। और यहाँ से यहाँ तक को हम लोग क्या बोलते हैं, आर बोलते हैं। तो उत्तल दर्पण में भी आर बराबर क्या सिद्ध करना है, टू एफ। ये सिद्ध नहीं हुआ, ये तो करके हम ऐसे ही बता दिए, हम सिद्ध करके आगे बताएंगे। तो यहाँ जो अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण के लिए जो आर बराबर टू एफ सिद्ध करना है, दोनों ही बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा पढ़ने की आवश्यकता होगी, ध्यान से पढ़िएगा आप लोग। तो फोकस दूरी भी समझ में आ गया। यहाँ भी हम कह सकते हैं उत्तल दर्पण के लिए भी कि वक्रता त्रिज्या जो होता है वो फोकस दूरी का दुगना होता है। वक्रता त्रिज्या जो होता है वो फोकस दूरी का दुगना होता है, यहाँ भी हम कह सकते हैं। क्लियर है? किन्हीं कोई डाउट है? नहीं है।